गर्मियों की छुट्टियां क्लास 11th और क्लास 12th वाले बच्चों के लिए जो अब तक हुआ करती थी, शायद अब उसका मतलब उनके लिए बदलने वाला है, क्योंकि 10वीं तक तो आप लोगों ने गर्मियों की छुट्टियों का बेइंतहा लुत्फ उठाया है, लेकिन अब 11th या 12th में अगर आप हैं तो भूल जाइए वो सारी चीजें इन 2 सालों के लिए जो आप गर्मियों की छुट्टी में किया करते थे, क्योंकि ये 2 साल आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, जो डिसाइड करेंगे कि आपके आगे के 20 साल कैसे होने वाले हैं या आगे की जिंदगी कैसे होने वाली है। Summer Vacations का अच्छे से इस्तेमाल कैसे करना है आज के इस छोटे से वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं। और ये चीजें केवल 11th 12th के बच्चों के लिए नहीं है, पर बाकी 9th और 10th के बच्चे भी इस चीज के ऊपर ध्यान दे सकते हैं कि मैं क्या-क्या चीजें गाइड कर रही हूं जो आप Summer Vacations में कर सकते हैं और अपना स्कोर अच्छा कर सकते हैं, बाकी लोगों से आगे निकल सकते हैं। कुछ छोटी-छोटी चीजें हैं, जैसे सबसे पहली बात जो बच्चे सोचते हैं कि यार हमारे पास तो बहुत सारा समय है, तो मैं स्पेशली 11th और 12th वाले बच्चों को बता दूं कि तुम्हारे पास समय नहीं है। ये तुम्हारी सबसे बड़ी गलती है, क्योंकि अभी तक तुम्हारा वहम टूट गया होगा सिलेबस को देखकर कि सिलेबस 10वीं से जब 11वीं में बच्चा आता है ना, तो उसके जितने भी ख्वाब होते हैं वो एकदम से चकनाचूर होते हैं। जैसे ही वो सिलेबस देखता है, पढ़ना शुरू करता है, उसकी दुनिया बिल्कुल पलट जाती है कि आखिरकार अब तक हमें क्या कराया जा रहा था और एकदम से ये क्या आ गया। समय आपके पास मात्र 7 महीने का है, ये मैं अभी बता देती हूं। मैं तो समझ लो चला ही गया। जून से अगर हम समय को काउंट करना शुरू करें तो जून से लेकर दिसंबर तक का आपके पास समय है। अब आपकी जो गर्मियों की छुट्टियां हैं कुछ स्कूल्स में शुरू हो गई हैं, कुछ स्कूल्स में होने वाली हैं, जून से स्टार्ट हो जाएंगी। तो कैसे आप इस समय का इस्तेमाल करेंगे अब की बार अपने आप को बेटर बनाने के लिए, इसके बारे में मैं इस वीडियो में आपको कुछ बातें बताना चाहती हूँ। सबसे पहली चीज जो मैंने आपको कड़वी सच्चाई बताई है वो कि समय कम है। तो ये सोचना कि कल कर लूंगा, परसों कर लूंगा, एक महीने बाद कर लूंगा, अभी तो सेशन शुरू ही हुआ है, भूल जाओ ये चीजें, गंदे तरीके से चोट खाओगे एग्जाम टाइम पर, क्योंकि सिलेबस कवर नहीं हो पाता, इतना ज्यादा सिलेबस है, राइट। अब क्या चीजें हैं जिनका ध्यान रखना है शुरू से ही। जैसे ही आपकी Summer Vacation शुरू होंगी, बच्चों का रूटीन जो है वो एकदम से बदल जाता है। पहले सुबह सुबह उठा करते थे, स्कूल जाया करते थे, उसके बाद आके अपनी, अ, ट्यूशन की क्लासेस या यूट्यूब पर अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं या कोई ऑनलाइन बैच ज्वाइन किया हुआ है वो क्लासेस आप किया करते थे, उसके बाद आप पढ़ा करते थे। और शुरुआत में तो थोड़ा समय भी लगता है, अ, सिलेबस समझने में, एडजस्ट होने में, नई क्लास को, अ, देखने में कि क्या-क्या है, क्या-क्या नहीं है, कौन सी बुक्स लेनी है, कौन टीचर्स पढ़ा रहे हैं, बहुत सारी चीजें बदलती हैं। लेकिन अब वो सब चीजें हो चुकी हैं और अब आपको क्या करना है, क्योंकि वेकेशन शुरू होते ही आपका रूटीन बदलेगा, तो वो आपको नहीं बदलने देना है। रूटीन मत बदलो, अपना रूटीन सेम रखो। अब आप बोलोगे मैम रूटीन कैसे ना बदलें, ठीक है, मत बदलो का मतलब ये नहीं है कि एग्जैक्ट सेम स्कूल तो खुले ही नहीं है मैम तो स्कूल थोड़ी ना चले जाएँगे, नहीं जाना स्कूल, बट स्कूल वाले समय को घर पे इस्तेमाल करना है पढ़ने के लिए। यही छोटी छोटी चीजें होती हैं जो टॉपर बंदा अगर दिमाग में गोल सेट कर रखा है ना कि लाइफ में कुछ बड़ा करना है, तो यार उसकी कीमत तो चुकानी ही पड़ती है, फोकट में जिंदगी में कुछ नहीं मिलता। ठीक है, तो अपना रूटीन नहीं बदलना, सबसे पहले दिमाग में ये सेट कर लो कि मेरा जो स्केड्यूल चल रहा था मैं वो ही चलाऊँगा, पर कुछ चीजें एड ऑन जरूर करनी है। सबसे पहली चीज, गर्मियों की छुट्टियाँ शुरू होते ही लोगों के अंदर आलस बहुत ज्यादा भर जाता है, सुबह उठने का उनका समय बदल जाता है, जो आपको नहीं करना है। आपको सुबह छह से आठ के बीच में उठ जाना है, आठ से लेट नहीं करना। अगर नौ, दस, ग्यारह बजा दिए तो सारा दिन आलस में बीतेगा बीतेगा, इस बात की आपकी गारंटी है। तो छह से आठ के बीच में आपको उठ जाना है, ये बात सुन लो। ठीक है, उसके बाद दूसरी चीज, स्कूल जाया करते थे तब भी इसी दौरान उठा करते थे, तो अपने उठने का समय बिल्कुल भी मत बदलना। दूसरी चीज क्या करनी है, थोड़ी सी एक्सरसाइज अपनी लाइफ में ऐड करनी है, चाहे वो आधे घंटे की ही क्यों ना हो। एक्सरसाइज से क्या होगा, आपको खुद फील होगा कि आप ज्यादा एनर्जेटिक फील कर रहे हो, क्योंकि ये समय ऐसा ही होता है जब आपको बहुत ज्यादा आलस आएगा, पढ़ने का मन नहीं करेगा, आप सोचोगे यार मैं कल कर लूँगा, परसों कर लूँगा। इसीलिए कोशिश करना कि अपने सुबह उठने का समय छह से आठ के बीच का रखो और आधे घंटे की एक्सरसाइज जरूर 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 उसके अंदर ऐड कर लो। इससे आपको खुद फील होगा कि आप सारा दिन एनर्जेटिक हैं, आपका काम करने का मन कर रहा है। अब ये तो थी छोटी-छोटी चीजें जो आपके रूटीन से रिलेटेड है कि आपको सुबह उठने का समय नहीं बदलना है और आपको स्कूल के समय को भी घर पर इस्तेमाल करना है पढ़ाई करने के लिए ही। अब आपको अपने छोटे-छोटे टारगेट्स बनाने हैं, मतलब एवरीडे गोल्स बनाने हैं आपको, जो मैं हर अपनी एक वीडियो के अंदर आप लोगों को बताती हूँ कि यार छोटे-छोटे गोल्स बनाना शुरू करो। छोटे गोल्स का मतलब क्या है, मान लीजिए आप पढ़ रहे हैं मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री या बायो, ठीक है, इंग्लिश, ये सब्जेक्ट्स हैं आपके पास, और आपने टारगेट बना लिया कि यार आज मैं क्या करूँगा, मैथ्स के 20 सवाल निकालूँगा, ठीक है, 20 सवाल मैं मैथ्स के निकालूँगा, फिजिक्स का मैं एक चैप्टर पूरा कंप्लीट कर दूँगा, केमिस्ट्री के ये वाले फॉर्मूलाज मैं याद कर लूँगा। आपने ये तीन छोटे-छोटे टारगेट्स अपने बनाए। अब दिन भर किताब लेकर बैठने के लिए मैं आपको नहीं बोल रही, मैं केवल इतना बोल रही हूँ कि ये जो छोटे टारगेट्स हैं इनको पूरा करना शुरू करो। अब अगर एक चीज उठा ली आपने, ये बोला मैं आज फिजिक्स का एक चैप्टर करूँगा, तो वो फिजिक्स का चैप्टर फुल फ्लेज तरीके से करो। कहने का मतलब पूरा ऐसा पढ़ के उसको निचोड़ के फेंकना है कि उसके एनसीईआरटी के क्वेश्चंस, उसके, अ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, उसके एक्स्ट्रा क्वेश्चंस, पूरी एनसीईआरटी में रीडिंग, जो जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स है वो विद नोट्स।
नोट्स के साथ आपको क्या करना है, उस चैप्टर को कवर करना है। तो अपना टारगेट अपने अकॉर्डिंग बनाओ, जितना तुम कर सकते हो उतना अपने अकॉर्डिंग बनाओ और धीरे धीरे करके अपनी लिमिट्स को पुश करना शुरू करो, ठीक है। तो ये स्मॉल हो गई टारगेट्स की हमारी बात। अब एक चीज और आती है जो बच्चे करते हैं, सबसे पहली बात मैं बताना चाहूंगी वो ये, यार पिछले साल की गलतियां तुम सबको पता होगा, पिछले साल तुम लोगों ने क्या गलतियां करी, तुम कहां डिस्ट्रैक्ट हुए, तुमने कहां अपना समय वेस्ट किया, कौन तुम्हारा दोस्त है, कौन तुम्हारी गर्लफ्रेंड है, कौन तुम्हारा बॉयफ्रेंड है, कौन तुम्हारा सगा है, कौन तुम्हारा दुश्मन है, तुम्हें सब पता है। फोन में तुम कितना डिस्ट्रैक्ट होते हो, किस चीज से डिस्ट्रैक्ट होते हो, अपने गिरेवान में झांक के देखो, तुम्हें सब पता है। इस बार वो गलतियां नहीं करनी। अब चाहे वो अपने आसपास की सराउंडिंग से रिलेटेड हो या वो अपनी पढ़ाई से रिलेटेड, कि पिछली बार मैंने मैथ्स पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया जिस वजह से मेरे नंबर कम रह गए, या और कोई भी गलती कि पिछली बार मैंने नोट्स नहीं बनाए थे जिसकी वजह से मुझे एग्जाम टाइम पे रिवीजन करने में दिक्कत हुई थी, पिछली बार मैंने एक टीचर को फॉलो नहीं किया था जिसकी वजह से मुझे एग्जाम टाइम पे बहुत दिक्कत हुई थी। तो पिछले साल की गलतियों में कुछ गलतियां मैं आपको बताना चाहूंगी, वो क्या? सबसे पहली चीज जो बच्चों की गलतियां होती हैं वो ये कि डाउट्स इकट्ठा करते रहते हैं वो। क्लियर योर डाउट्स रेगुलरली, अपने डाउट्स को रेगुलरली क्लियर करना है, इकट्ठा नहीं करना। आजकल डाउटनट तो आपको पता ही है, है उस पर तो आप फोटो खींचोगे आपको तुरंत वीडियो सोल्यूशन मिलता ही मिलता है, राइट? आपके पास 100 रिसोर्सेज है जहां से आप अपने डाउट क्लियर कर सकते हो। एक टीचर के पीछे भागने की आपको जरूरत नहीं है। आप अपने डाउट्स को इकट्ठा ना करें पूरी की पूरी Summer Vacations में, क्योंकि आप बहुत ज्यादा कोर्स खींचेंगे ताकि जब स्कूल में पढ़ाया जाए या जब यूनिट टेस्ट आए तब आप उसके लिए ऑलरेडी तैयार हो, तो डाउट्स आपके दिमाग में नहीं होने चाहिए। तो रेगुलरली अपने डाउट्स क्लियर करने हैं। पिछली क्लासेस में बच्चे अक्सर यही गलती करके आते हैं कि वो अपने डाउट्स को इकट्ठा करते रहते हैं या डाउट्स को फॉर ग्रांटेड लेते हैं। दूसरी चीज, अपनी कोई भी कोचिंग क्लास है, ट्यूशन है, यूट्यूब है, मेरी क्लासेस देख रहे हो, डाउटनट पे कोर्स ले रखा है, जो भी तुम कर रहे हो उन क्लासेस को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना है, उनको सीरियसली लेना है। बच्चे क्या करते हैं, अपनी क्लासेस को सीरियसली नहीं लेते। वो सोचते हैं कि अरे यार आज क्लास नहीं ली कोई बात नहीं, कल ले लूंगा। गर्मियों की छुट्टियों में अक्सर ये होता है, ठीक है, क्योंकि कजिन्स वगैरह आ जाते हैं या आप कहीं बाहर घूमने चले जाते हैं। बट अगर आप थोड़ा सा स्ट्रिक्ट हो जाएंगे ना आपकी बार थोड़े समय के लिए, तो भाई नेक्स्ट लेवल की खुशी मिलेगी तुम लोगों को, नेक्स्ट लेवल का फायदा मिलेगा तुम लोगों को। तो मैं सीधी सी बात आपको यही बता रही थी कि आप लोगों को करना क्या होगा। सबसे पहली बात, अपने डाउट्स रेगुलरली क्लियर करने होंगे और अपने जो भी आ, जैसे हम जैसे ये छोटी छोटी बातें जो मैंने आप लोगों को बताई ना कि यार आ, पिछले साल की जो गलतियाँ हैं वो रिपीट नहीं करनी है। तो इस बात को ना थोड़ा सा ध्यान में रखना ही रखना पड़ेगा कि गलतियाँ करी क्या थी। अगर डाउट्स रेगुलरली क्लियर नहीं करते गए और पिछले साल की तरह उन्हें इकट्ठा करते चले करते चले करते चले तो एट the and क्या होगा? कोई भी टॉपिक जो पढ़ा है वो आपको कॉन्फिडेंट फील नहीं करवाएगा कि हाँ यार मुझे ये चीज़ें तो आती ही आती है। तो अपनी क्लासेस को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना है, ठीक है, उनको सीरियसली लेना है और साथ साथ उनके नोट्स बनाते हुए चलना है। तो इससे क्या होगा, तुम्हारा ये दोनों चीज़ें तुम्हारा बैकलॉग इकट्ठा नहीं होने देंगी। अगर इन दोनों चीज़ों को तुम सीरियसली लेकर चलोगे तो इससे तुम्हारा बैकलॉग इकट्ठा नहीं होगा। अब तीसरी और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, सेम टीचर, स्टडी मटेरियल, ये दो चीज़ें। बच्चे अक्सर क्या करते रहते हैं, पूरे साल डिसाइड नहीं कर पाते कि उन्हें पढ़ना कहाँ से है। This is the right time कि आप ये डिसाइड कर लें कि आपको पढ़ाई कहाँ से करनी है, कौन टीचर होगा जो आपको पूरे साल गाइड करेगा, जिसकी क्लासेस आप लोग लेंगे और जिसको ब्लाइंडली फॉलो करेंगे। क्योंकि अगर आप रेगुलरली इंटरवल्स पे या फिर अपने टीचर बदलते रहेंगे तो वो आपको कहीं भी नहीं लेके जाएँगे, आप वहीं फंसे रह जाओगे और एक गलत ट्रैप में फंस जाओगे, ठीक है। तो अपना टीचर जो है वो पहले से ही देख लो, मुझे ये क्लासेस इस टीचर की पढ़नी है, ये क्लासेस इस टीचर की पढ़नी है, पहले ही समझ लो कि किसका तुम्हें समझ में आ रहा है, उसको ब्लाइंडली फॉलो करना है। दूसरा, अपना स्टडी मटेरियल पूरा रखना है। Summer Vacation में ये छोटी छोटी चीजें हैं जिनके ऊपर तुम ध्यान दे सकते हो कि तुम्हें कौन सा स्टडी मटेरियल है जो पूरे साल फॉलो करना है, किसकी बुक है, कौन सी गाइड है, कौन सी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की बुक है जो मैं पूरे साल पूरे तरीके से फॉलो करूँगा, क्योंकि इसके लिए बाद में आप लोगों को टाइम नहीं मिलता है। तो अपने दोस्तों से डिस्कस करना है, अपने टीचर्स से डिस्कस करना है, किसी से भी डिस्कस करना है, वो किताबें ले लो, अभी से ही स्टार्टिंग से ही उनको फॉलो करना शुरू करो। जैसे जैसे चैप्टर्स कवर करते जा रहे हो वैसे वैसे उन बुक्स से अलग अलग क्वेश्चंस को निकालते चलो। मैंने एक और वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बोला था कि आप कैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी तैयारी साथ साथ मेंटेन करके रख सकते हो। क्लियर? अब ये तो थी कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो मैंने आपको बताई। अब आ जाती है एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात जो बच्चे अक्सर नहीं करते हैं, ठीक है, वो है कि सेम नोटबुक्स बनाते हैं, पिछले साल की गलती में हो जाता है सेम नोटबुक्स। अभी से जो आप लोग करना शुरू कर रहे हो ना, एक ही नोटबुक में ऑर्गेनिक चल रही है, एक ही में इनऑर्गेनिक चल रही है, एक में फिजिक्स चल रही है, एक में मैथ्स चल रही है, एक में इंग्लिश चल रही है, मत करना ये वाला काम। हर सब्जेक्ट की अलग अलग कॉपीज आपके पास होनी चाहिए। आपके क्लासेस के नोट्स अलग होने चाहिए, आपके खुद के पर्सनल नोट्स अलग होने चाहिए। डिफरेंट कॉपीज बनाओ डिफरेंट सब्जेक्ट्स के लिए, अभी से बनाना शुरू कर दो। This is the right time कि आप अपने नोट्स बनाना शुरू कर दें, क्योंकि अब आपका Summer Vacation में ट्यूशंस में भी जो भी क्लासेस है, ऑनलाइन क्लासेस वगैरह, सब जगह कोर्स खींचा जाएगा, क्योंकि सबको मालूम है कि समय कम है। हम एक महीना एवं ही बैठकर चिल करने में नहीं बिता सकते। अब हम 11th और 12th में आ गए हैं फाइनली, राइट? तो अब हमारा फोकस बहुत ज्यादा हो जाना चाहिए हमारे सिर्फ गोल की तरफ कि हाँ भाई मुझे ये चीज करनी ही करनी है। तो सेम नोटबुक्स नहीं बनाएँगे आप लोग, अभी से ही अपनी नोटबुक्स जो है अलग अलग बनाएँगे हर एक टॉपिक की। ऑर्गेनिक की अलग होनी चाहिए, इनऑर्गेनिक की अलग होनी चाहिए, ठीक है। मैथ्स में जो भी आपका होता है, फिजिक्स में जो भी आपका होता है, इंग्लिश में जो भी होता है, जैसे इंग्लिश के अंदर मैंने बोला कि ग्रामर का अलग होना चाहिए, लिटरेचर का अलग होना चाहिए, नोटबुक प्रॉपर तरीके से जैसे जैसे टीचर गाइड कर रहा है नोट्स बनाने के लिए, वैसे वैसे आपको करना चाहिए। अदरवाइज बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में आप लोग फंस जाओगे टुवर्ड्स द एंड, क्योंकि एंड में बच्चा क्या करता है, देखो कछुए और खरगोश वाली कहानी सुनी होगी ना, slow and steady wins the race. तो अभी स्लोली स्लोली अगर एक रूटीन में ढल जाओगे, मेहनत करने की आदत डाल लोगे, धीरे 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 अपना सिलेबस कवर कर लोगे तो जीत जाओगे, जीत जाओगे। एक साथ अगर सोचोगे कि आप बिल्कुल एंड वाले मंथ में जाके मैं तो सब कुछ शुरू, मैडम नोट्स दे दो, भाई तू तेरे नोट्स दे दे, टॉपर के नोट्स मिल जाए तो मैम एक दिन में सारा कोर्स करवा दो, मैम ये जीरो से पढ़ा दो मैम, तुम्हारा दिमाग भी सोचेगा कि देख कैसा पागल आदमी है, जब टाइम था जब तो पढ़ा नहीं, अब कैसे मेरे ऊपर प्रेशर डाल रहा है। ठीक है, तो प्रेशर कुकर नहीं बनाना है हमको अपने दिमाग को, हमें अपने दिमाग को बिल्कुल ओपन रखना है, बिल्कुल खुला रखना है, बिल्कुल आराम से पढ़ाई करनी है पूरे साल। तो ये Summer Vacation बहुत ज्यादा काम आने वाली है अगर ये कुछ अच्छी आदतें अभी से शुरू कर दोगे तो। स्कूल वाले टाइम को बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है, सोने में, कल कर लेंगे उसमें, तुम्हारा जो छोटा छोटा टारगेट बनाया उसको कंप्लीट करते चलो। अब तुम्हें सुबह करना है, शाम को करना है, कब करना है वो ध्यान में रखो, पर यह भी ध्यान में रखो कि सुबह 6 से 8 के बीच में उठना है, इसीलिए पूरा दिन मेरा ऐसा होना चाहिए। चिल करो, घूमो फिरो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पर थोड़ा सा मना करना सीख लो अभी इन चीजों को थोड़े से समय के लिए, ज्यादा समय नहीं लगेगा तुम्हारा। यही एक छोटा सा डिफरेंस होता है एक आम बच्चे में और एक टॉपर बच्चे में कि वो क्या करता है। ठीक है, तो जब मैंने आपको बोला कि सेम नोटबुक्स आपको नहीं बनानी है, उसके बाद एक लास्ट चीज और आप लोग ध्यान रखेंगे, वो क्या कि आप प्रैक्टिस करेंगे।
किस चीज की प्रैक्टिस करेंगे? अपने वीक सब्जेक्ट के ऊपर वर्क करेंगे। आप सभी को पता है कि आपका वीक सब्जेक्ट क्या है। आपको मैथ्स में ज्यादा समय देने की जरूरत है, आपको फिजिक्स में ज्यादा समय देने की जरूरत है, आपको इंग्लिश में ज्यादा समय देने की जरूरत है। क्या है वो चीज जिसमें मुझे ज्यादा समय देने की जरूरत है, उसी के ऊपर आपका मेन फोकस होना चाहिए इन Summer Vacations में कि यार मेरा ये सब्जेक्ट बहुत कमजोर है, मेरे को समय मिला है, मैं इस सब्जेक्ट पे जान लगा दूंगा अपनी और मैं इसमें बेहतर होकर दिखाऊंगा। So this is the time कि आप अपने वीक सब्जेक्ट को स्ट्रांग कर सकते हो प्रैक्टिस कर करके, अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर करके, ज्यादा से ज्यादा सवाल निकाल निकाल के। क्लियर है? तो ये थी बच्चों कुछ चीजें जो आप Summer Vacations में अगर थोड़ी थोड़ी अपनी जिंदगी में ये अगर, क्योंकि 10वीं तक मुझे पता है बच्चे बहुत चिल रहते हैं, बट अभी ये थोड़ा सा समय ऐसा है जहां आपको थोड़ा सा सीरियस होने की जरूरत है, तो ज्यादा कुछ लगेगा नहीं, मजा आना शुरू हो जाएगा, केवल कुछ दिन ही लगते हैं। ठीक है, बाकी हम आपके साथ हैं ही और, अ, डाउटनट भी हमेशा आपके साथ है। मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अब आपसे मुलाकात होगी अगले सेशन में, तब तक के लिए bye, take care, all the very best.